हेलो, नमस्कार, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है, मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए खेती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूँ, इस वीडियो में आज मैं आ रखे जिससे की विजगाएं को 9030 सोथ हो, जिसे की हमें एक अच्छ इनकम प्राप्त हो, इस व्यज़ियो को अन्त जरूर देखे तक कि आपको खित्ति से जुड़ी सिम्ध करी प्राप्त हो, अगर आप चैनल पर नए हो तो व्यज़ियो को लाइक, सेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताके इनने किसानों को खित्ती से जुड़ी से भी जानकारी प्राप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह देशी कपास के किसमे 15 अपरे से शुरू होती है विजाई अर्याणा में मुख्यत कपास के तीन तरह की भी इस किसानों की तरफ से प्रियोग किये जाती है जिसमें नर्मा बिट्टी कोटन तथा देशी कपास सामिल है कपास के सभी बीजों की बजाई अपरेल से शुरू हो जाती है जो पूरे महिने में रहती है देशी कपास लगाने वाले किसानों को रियाना स्कार परतियंगर 3000 रपे की वीतियं मदद देती है इस मदद को प्राप करने के लिए राज्य कैसे किसानों को मेरी किसल मेरा ब्योरा पूर्टल पर रेजिस्टेशन कराना होता है रेजिस्टेशन के प्रक्रिया 25 जनुरी से सुरू होती है और 35 मही तक रेजिस्टेशन करा सकते है जानकारी के मताबिक किसानों की तरफ से अंदान के लिए रेजिस्ट्रेट करवाए जानने के बाद उसका बुद्द्रिक से तैपान होगा जिसके बाद किसानों को नदान असी जारी की जाएगी गुलाबी सुंडी बनी है समस्या कपास अर्याना में प्रमुक नगदी फसल है जिससे अर्याना के किसान थोड़ी नमकिन वा कमजोर भूमें सबलता पुरुक उगा रही है दान की तुलना में इसमें लागत कम रहती है जबकि बजार में इसका बहुत दान से अधिक करता है ऐसे में किसान कपास की तरफ अधिकास कर्सित हुए है लेकिन वित्ते कई वरसों में उत्तरबात में होने वाली कपास की फसल पर गुलाबी सुंडी लग जा रही है जिसमें कपास की फिसल खराब हो जा रही है जिसको देखते हैं वितिक कुछ समय से विशे से गुलाब भी सुन्डी मनेजमेंट के लिए इसी टकनोलोजी पनारेंगे पर जोड दे रहे हैं वहीं इसी भी चर्यानुक्त आज हम बात करते हैं देख पास की वरायटी की यह के आरेक्सो ग्यारा वरायटी सकती वर्तक आईब्राइड सिस प्राइवेट लिम्टेट के दवारा बनाया गया है इस किसम का वद्धा फिलावदार होता है इसमें 22-23 फल दारक्सकाय होती है इसमें टिंडे का वजन 2-3 ग् 265-266-265-63 सक्ति वर्तक आईब्राइड शिट्स प्राइवेट लिम्टेट तिलक बजार इंसार के आरेक्सो ग्यारा बार सरकार द्वारा नोटिपाइड किसम हैं अक्खिल बार्तिया समनित के पास सुदात प्रियोजनास प्रिक्शनों के अनुसार के आरेक्सो ग्यारा इत्र बार्त में एएच वन के तुलना में अधिक थता अरियाना में एएच वन से अधिक सीवन सी आर से अधिक थता राजस्तानी में राज डियाच नाइन से अधिक पैदावार दी है 2016 से या किसम बार्त का जोनल चैक है कलीवा फूल बनने से पहले के वस्ता बुक्की में सूंडिया परवावी रहती है जो बुक्की को खाती रहती है जिनके और किसान का द्यानी नहीं जाता है उसमा दिस्टिक पास में पोदो पर फूल दिखाई नहीं देती है, ये शुंडिया फूलों और फूलों को खाती रहती है, बाद में किसान का ध्यानी सोर जाता है अता परसल बचाने तो ट्रेसर का पहला सप्रेज जुलाई के पर्थम सप्ता में अवस्या करें, उसमा किसान यह ना देखे कि उसमें कोई केड़ा है या नहीं है, अक्सर किसान यह भी सोचता की बरसानत आएगी तो ही सप्रे करूआं, अन्ता किसान बाई बरसानत आने या या पानी लगाने का इंतिजार नहा करें, ट्रेसर के पहले जुटकाओं के बाद 70 mm ट्रेसर या 1500 ग्राम टाकुमी पत्ती एंकड का सप्रे 10 से 15 दिन के अंतराल पर दोराते रहे, उसमा पवस्ता में अन्पी के 1919 के गोल था 50 mm लिट्र पलानोफिक्स का पत्ती एंकड आरम हो जाए तो उसमा तेरा जिरो पंतारीस की सप्रे को कम से कम दो बार दोराई, जिससे फलो को अधिक खुराक मिल सके, इससे आपकी पैदावार ज़्यादा होगी कर्पिया द्यान दे कि किसान भाई दवा का चिटकाव करते समय यह सुनिशित कर ले कि टैंक या टंक की से ग्यों के पसल में टूपोर्डी दवाय का प्रियोग ने किया गया हो अज हम बात करते देसी कपास के विगानी खेत्ती के बारे में 1. देसी कपास की विजाई के लिए उपयूकट समय 2. खेत का चुनाओ 3. मिट्टे की जाँच 4. पाने की जाँच 5. बूमी 6. जल्वायू 7. खेत की त्यारी 8. फचल पत्ति या फचल चकर नंबर 11 प्रसल की बुआई सिचित ता ऐसी चेतरों में नंबर 12 खर्पतवार की रोगताम नंबर 13 तीस दिन बाद सिचाई नंबर 14 तीस दिन बाद निराई या गुडाई नंबर 16 तीस दिन शार्ड दिन बाद सिचाई या फिर वर्षा नंबर 15 जलगा प्रबंदन नंबर 16 केटवा रोगा प्रबंदन नंबर 17 सप्रे एंटी कलोराईड मौनू आसाटाप फंगस के लिए कॉप परोक्सी कलोराईड इतियादी वैफल फूलों के बढ़वार के लिए टोनिक का पिर्योग नंबर एक प्लैनो फिक्स नंबर दो कल्टार नंबर 17 फसल में खाद का उप्योग फिर चुनाई फिर बंदारन यह मुख्य स्टैप है जो देशिक वास की फसल में उप्योग किया जाते हैं अब हम बात करते हैं देशिक वास की पुरी उग्यानिक हैती के बारे में नंबर एक उप्योग सुमय देशिक पास की वीजय का उप्योग स्मय से अपरेल वा मै Valent कने होता है फजार में कपास को की वा इट यह अपरेल महिने के वीजय के लिए हम इंगiskt वार्यटी वाप पंद्रा मै के पिरफ़ अहार के लिए 75 व्रायटी का ही चुनाव करते हैं. बज्टू में सर्षो के फणों को रोटावािर की साथा réalité से चुनाव धूसी मेंुलनी सुच सुर्छी तरही बढ़ें। ताकि खैट किसी चाहब अच्छे तरीक्ते से हो जाई अब हम बात करते हैं देश्य कप R. sì सबसे पहले अपने खैट की मिट्टे के जांस करवा ले जिससे हमें याफतासलगटा कि मिट्टे में किन किन पोसतत्तों की कमी है और खेत की मिट्टे किन किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टे में कौन कौन सी फसले उगाई जा सकती है जैसे गहूं, चना, अरहर, सरसों, राया, बरसीन, गना, अलू, मक्का, बाजरा कपास, त्यादी मिट्टे की जांसे में या पता चल जाता कि इसका प्याच मान कितना है जैसे कपास की बिजाई, फास पोर्स वा, पुटास बिजाई के समाँ पोरे अगर फास पोर्स बिजाई पर नहीं डाली गई है, तो बोकी पर पोरे बोकी का मतलब फूल आने पर पोरे अगर गयों के बाद के समाँ डाली जाने वाली नाइट्रोजन बिजाई पर पोरी अब हम बात करते हैं पानी की जांस की, अगर आप फसल की बिजाई के लिए नेरी पानी का इस्तियमाल करते हैं अगर आप वर्षा के बाद पसल की बिजाई करते हैं तो भी इसमें बिजाई के समय यह एक समस्या बन जाता है अगर पानी का पीपी में एक जार से कम है और इसमें सभी परकार की फसल के लिए अच्छा है और इसमें 20 गांकूर्ण 100% तक हो जाता है अगर पानी का पीपियों में एक जार से जादा है तो इसमें बीज कम कुण सी तरिक्के से नहीं हो पाता है इससे हमारा नुक्सान हो जाता है इसलिए पानी की जांस करवाना भी बहुत जुरूरी है कपास की खेती के लिए बहुमी का चुनाओ कपास की खेती के लिए अच्छी जल दारण और जल निकास समतावाली बहुमी होनी चाहिए जिन सेत्रों में वर्षा कम होती है वहां इसकी खेती अधिक जल दारण वाली समतावाली मत्यार बहुमी में की जाती है जहां सिचाई की सुविद्धा उपलब दो, वहां बलूई वा बलूई दो मत मिट्टी में इसकी खेत्टी की जा सकती है यह अलकी अमली है यह उम सारी बूमी में उगाई जा सकती है इसके लिए उप्यूकत पियाच मान साध्य पांच से साध्य छै है अलकी इसकी खेत्टी साध्य आठ पियाच मान तक वाली बूमी में अच्छी तरह शेक की जा सकती है कपास की खेत्टी के लिए मोसम वह जलवाई यूदि परियापत सिचाई सुविद्धा उपलब दो तो कपास की फचल को मई मा में ही लगा जा सकता है सिचाई की प्रियापत उपलब दाना होने पर मानसूंग की उप्योकत वर्षा होती ही कपास की फचल उगा सकती है कपास की उत्म फचल के लिए आदरस जलवाई उकाउन आप चिक है फचल के उगने के लिए कम से कम 16 degree centigrade और अंकुरुन के लिए आदरस तामान 32-34 degree centigrade होना हो चीता है इसके बढ़वार के लिए 21-27 degree तामान होना चीए फल लगते समय दिन का तामान 25-30 degree centigrade और राते ठंडी होनी चीए कपास के लिए एकम से कम 50 degree centigrade बर्शा आवश्यक्ण है 125 cm से अध्धिक बर्शा के होना कपास के लिए अनिगारक होता है कपास के उनत कहत्य के लिए खेट के त्यारी उत्री बात में कपास की खेटी मुक्षाया दारी दोती है इन चेतरों में खेत की त्यारी के लिए एक से दो गैरी जुताई करने चीए हैं इसके बाद तीन से च्यार अलकी जुताई कर पट्टा लगा अगर भुआई करने चीए कपास का खेत त्यार करते हैं इस बात का जहां रखना चीएगी खेत पूर्णत्या समतलों ताकि मिट्टे की जल दानवा जल निकासमता दोनी अच्छी हो यदि खेतों में करपतवार की ज्यादा समस्या ना हो तो बिना जुताई या नियुन्तम जुताई से भी कपास की खेत की जा सकती है दिख्षणिवाय मद्यमार में कपास वर्षाधारित काली भूमी में उगाई जाती है इन छेतरों में खेत त्यार करने के लिए गयरी जुताई मिट्टी पलटने वाले हल्सी रभी फसल की कटाई के बात करने चीए जिसमें पतवार नश्ट हो जाते हो अगर आप गोपर की खात का इस्तियमाल करते हो तो आठ से दस रोली एक अंकट के लिए प्रियापद रहती है या खात मिट्टी में अच्छी तरह मिलाकर जमिन को संदल कर दे अब हम बात करते हैं फसल पति या फसल चकर फसल चकर अपनाने का मुख्या देश्या प्राकतिक सहसादनों का उव्यूकत करके उसमें अधिक फसल उतपादन करना होता है किसी भी खेत में फसल को अदल बदल कर बोना एरफेर कर बोना फसल चकर कहलाता है ऐसा करना से मर्दा के उरुकता सकती बनी रहती है और पैदावार भी बहुत अच्छी होती है किसी भी खेत में एक निष्चित समय में उसकी मर्दा की उरुखता सकती, वो बनाये रखने जाने वाली फसलों के कर्म को फसल चकर करते हैं किस चेतर की भूमी जल्वाई योई अथ्टावर्न कार्पों के दार पर भीविन फसल चकर अपनाय जाते हैं एक अच्छे फसल चक्र को अपना करें किसान अपनी भूमी में अधिक से अधिक लाप कमा सकता है फसल चक्रों की संक्या तीन होती है एक वर्षिय फसल चक्र जैसे मक्का के बात गें हूँ दो वर्षिय फसल चक्र जुवार बरसीन दान मक्का इसके तरिक्त फसलों के चक्रों के दारपत फसल चक्र को वर्गिकत किया गया है रविक की फसल में अपनाए जाने वाले फसल चक्र ख्रेब की फसलों में अपनाए जाने वाले फसल चक्र और जैद की फसलों में अपनाए जाने वाले फसल चक्र फसल चक्कर के सिधान्त उतले जड़े वाली फसलों के बाद गेरी जड़ वाली फसलों को उगाना चीए देख खाद के आउसकते वाली फसलों के बाद कम खाद के आउसकते वाली फसलों को उगाना चीए अधिक जल की आवसकते वाली फसलों के बाद कम जल की आवसकते वाली फसलों को उगवाना चीए फलीदार फसलों के बाद एफलीदार फसलों को उगवाना चीए कर्शी सहसादनों का प्रियोक समता पून डंग से करना चीए बुमिय कटाव से प्रबावीत छेतरों में फसर्चक्र में आछिद प्रसलों का समाविस होना चीए विविज फसलों का यकर निष्चित हो जाने थे उनके आवशक बीज का थथा करफ त्वाल रसीन अधिकाउंचित समय के उनस्वार बियों क्या जा सकता है फसल चक्कर में गैरी कम उतली वाली जड़ों के समिलित होने के कान बूमे क्यों पुर्गी सिता थाथा निच्चे की सत्य से पुशक्त तत्यों का फसल चक्कर द्वारा उंची वह तेजी से अवस्वसुन होता है एक फसल चक्कर को अपनाने से मर्दा सरक्षण में कमी आती है क्योंकि फसल चक्कर में आचा दजन फसलों को समिलित किया जाता है कर्शकों को वर्ष बर कर्या करने का आफसर मिलता है फसल चकर के लाव मर्दा के उरुकता सक्ति में वर्द्य होती है, मर्दा के बहुतिक रसाइनिक तदाज़विक गुणों में सुधार होता है सगन फसल चकर को अपनाने से भूमी में जुआस पदात की मातरा में वर्द्य होती है उंचित फसल चकर को अपनाने से भूमी में पनपने वाले विविन बिमारियों के प्रवाव में कमी आती है फसल चकर अपनाने से किटो थदा खरपतवारों पर भी नियंतरन होता है अब हम बात करते हैं देशिक पास के लिए बीज का चुनाओ बीज की किसम या वराइटी या बीज का उप्चार बीज की मातरा हमें अपने खेत में फसल की बिजाई करते हैं ऐसे बीज का चुनाओ करते हैं जो की अपने छेतर और एरिया के हिसाफ से ठीक हो बीज का सुनाव में मिटटी समय प्रियों पनी के अंसार है क्योंकि दंप मिटटी है लाग रेतिली जमीन के लिए अलग अलग वे Streamяс के अंसार अलग व्राइटी मार्केट में उपलबद होती हैं बीज की वराइटी है अमें एक आसी वराइटी का सुनाव करते हैं जो हमारे शेत्रवा जमीन वा पानी के हिसाब से ज्यादा उत्पादन देती हो, हमें एक ऐसी कंपनी के बीज वा सुनाओ करना था जो कंपनी सरकार के द्वारा रिजिस्टर हो, जैसे राशी यूशी सक्ति वर्दक, बीज खरिद्दस में हमें बीज का पक्का भी अवस्या में लेना चीह है, जिसे की बीज के डूप्लिकेट होने के चांश कम होते हैं और एक अच्छा औरीजनल बीज अमें एक अच्छा उत्पादन दीता है, अब हम बात करते हैं, बीज के उपचार की हम विमारी की रोकताम के लिए उपक्चार को तै Cem से हम फंगय साइड visuals audio vm culture भी करते हैं सबसे पहले हम भीज को aged की दौईयों से फचार है पिर हम उसको nut को інCticides की दौईयों सो सकार करते हैं इसक्तिशाइड की बिमारी उसे रोक थाम के लिए किया जाता है फिर अब राज जो भी हम कल्चर से उप्चार करते हैं जो की पैदावार बढ़ाने में वर्दी मदद करता है, अब हम बात करते हैं बीजगी मातरा हम देशिक पास की विजय के लिए एक अंकड में दो पैकट की विजाई करते हैं, वो संकर किस्मों की वराइटियों में हम ये दो पैकट की विजाई करते हैं, अगर हम देशी कबास की देशी वराइटियों करते हैं, तो हम एक अंकड में लगबग 2-3 किलो विजाई करते हैं, लगबग सभी संकर किस्मों का ही करते हैं क्योंकि संकर किसमें जादा उत्पादन देती है जैसे कियार 64 द्शिक पास की उनत किसमें द्शिक पास की उनत किसमें हैं HD 107, HD 123, HD 324, HD 432, वसंकर किस्मे AAH 1, AAH 32, वाक के आर 64, यह देशी का पास की उनत किस्मे है, जो बहुत बढ़िया उत्पादन देती है, HD 324, इस देशी का पास की किस्म के पूद्दे लारंगे, पत्ते का मद्यम और रंग लाल होता है, इस किस्म के फूल गुलाबी रंगे, फूलों के अंदर गारे लारंगे, बेहुंप्राकन पिले रंगे होते हैं, इसके पोद्दे में 3-4 मजबूत वानस्पतिक सकाएं होती ह यह उसद पैदावार नो से दस कुंडल परतियंकड है इसके रेस्चे के उसद लंबाई 15-16 मिलिमेटर और रूवी का पतिसत ब्यारी से है यह किसम पकने में में एक सो पिचेतर से देन लेती है इसलिए का पास गयों फुसल करके लिए उप्यक्त है इदि इस किसम की बुवाई यह बिजाई पंदर अपरेल मां के पहले पकवाड़ा में की जाए तो अधिक पैदावार के साथ साहर रेस्चे के गुणमत्ता में भी अच्छी सुधार ह होती है विजाई या फसल की बुवाई विजाई अगर आप मशीन की साहता से खाद की बिजाई वह बीज की बुवाई एक साथ कर सकते हैं में बीज की बिजाई सुबह या स्याम की समय करने चाहिए विजाई की समय में लाइन से लाइन की दूरी तो वह बीज से बीज की द पूरपान से 6 cm जमिन की पर चड़ जानी चीए ताकि बीज गा जर्मिनेशन अच्छी तरिक्के से उसके और बीज गांकूर्ण सही तरिक्के से उसके फसल की बॉए इस चित था ऐसे चित चेतरों में नहरी पानी से की जा सकती है वह ऐसे चित चेतरों में वर्षा के अदार पर इसकी विज जाए की जा सकती है खर्पतवार की रोक्थाम के लिए हमें विज जाए के तुरुंत बाद पैंडा में लिथियां 30% इसी का ही चिटकाओ करना चीए 500 mm दुआई को डाइसर लेटर पानी में उसका गोल मना कर उसके उपर एक अंकड में उसका चिटकाओ करना चीए इससे खर्पतवार वाँ जर्मिनेशन नहीं होगा अब बात करते हैं कपास की कित्ते के लिए निराए गुडाई है हम सिचाई पहले निराए गडाई हमकूर्ण के 20-25 दिन के बाद करने चीए यदि पसल में सिचाई की जूट पड़े तो अलकी सिचाई करने चीए इससे कीट वा रोग आसर कम रहता है यह अच्छी पैदावार होती है वहीं अगर बारिश ज़्यादा हो जाए तो हमें सिचाई की आउसकता कम पड़ती है जल परबंदन कपास की खत्ती में जल का परबंदन भी होना बहुत जुरूवी है क्योंकि अगर वारिश हो जाए तो हमें जल निकास का परबंदन करना चीए यह आप पंप की साईता से कर सकते हो कपास की खत्ती के लिए खहा दें बढ़ रग कपास की उनत किस्मों के अच्छा पैदावार के लिए परती एक्टेर नाइट्रोजन 80-120 kg, फासपवर 40-60 kg, पुटास 20-30 kg, सलफर 25 kg देना चीए, जब किसंकरवा बीटी किस्म के लिए परती एक्टेर नाइट्रोजन 150 kg, फासपवर 75 kg, पुटास 40 kg, वेवं सलफर 25 kg प्रिय प्रियों, फासपवर 30 म. फासपवर 50 kg, फासपवर 50 kg, अच्छी पैदावार के लिए बात करते हैं, कपास की फसल में लगने वाले प्रमुक केट, गुलाबी सुड़ी, गुलाबी सुड़ी कपास की फसल के लिए कर कोई सबसे बड़ा दुस्मन कीट है तो वह है गुलाबी सुन्डी जो अपना पूरा जीवन उसके पोदे पर बिताती है यह पास के छोटे पोदे कलीवब फुल को नुकसान पुजा कर पूरी पचल को नश्ट कर देती है इसका प्रकौप हर साल होता है प्रबंदन इसके नियंतर्ण के लिए कोरो मंडल के किट ना सकता फेंडाल 50% इसी का सटकाव कर फेंडाल एक भू आयामी किट ना सका है यह किडे पर लंबे समय तक नियंतर्ण रखता है इसके लाव इसमें तेज देखी गंद होती है जो वैसके किट को अंडा देने से दे कृट्फ को था है यह अंतरल पक्रदार चोड़ता है वह पेंडेंट्व का रस चूषता है इस कर बंदन स्पेद मक्ही किट पर बंदन के लिए कोरो मंडल का फिल नूप प्रियों करेंद फिनियों में दो अनुकी किट ना सकों जो डिया जो तो विई का रह से लूश् अंडा निप वैसे को एक बार में समादान उपलत कराता है इसके प्रती अंकट 400-500 mm की मातरागी जूर्थ पड़ती है अब हम बात करते हैं महू या फेट किट की या बहत कॉमल कीट होता जो दिखने में मटमेले रोका होता है महू कीट कपास की पत्यों को खुर्च कर उसका रस दूश लेता है इसके बाद पत्यों पर एक चिपच्पा पदा चोड़ता है प्रबंदन की किट की रोक थाम के लिए कुरोंडल के फिन्यों किट नाशका चिटकाओ करें अगर आप दूसरे किट नाशका चिटकाओ कर सकते हो तो आप डोक्टर की सब्सक्राइश के किट ना सकते हो या उपलवद है आप तेला किट के लिए सप्राइक करें हरा मच्छर या देखने में पांच बुजाय कर और पीले रंगा होता है इसके के आगे के पंकों पर एक काला दबा पाया जाता है जो कपास की शिचुएं वशक अवस्ता में पत्यों का रस चुचत करता है जिसे पत्या पीली पड़कर सुखने लगती है परबंद इसके केट के परबंद के लिए पूरे केट में परतिया कट दस पीले पर पंच लगाने चीए इसके अलागा 5 mm नीम तेल को एक मिलिमेटर टिनोफाल या सेंड़ोविट को परती लेटर पानी के साथ गोल ब पूरी प्रणवर्थ तता गेंटों का रश्चु जाता है इसके बाद इस मिठा चिपश्वा परदार छोड़ता है कि इसके परबंदर के रोकताम के लिए पूरे खेत के आसपास पीले परपंच लगाए अब हम बात करते हैं कपास की पसले में लगने वाले प्रमुक नमबर दो मायरो थोशिस पत्ति दबा रोग नमबर तीन अल्टरनेट या पत्ति दबा रोग नमबर चार पोद अंगमारी रोग जुआन जुल्चायम कुणिया दबा रोग या रोग पुद्दे के वाईउ विया वागो को नुक्साम पुचाता है जान छोटे गोल दब्बे बन जाते है जो बाद पिले पड़ जाते है या कपास की सहपतियों और गंटों को भी नुक्सान पुचाता है इस रोग के एक बड़े बूरे दब्बे बन जाते है इसके बाद पत्तियां तोटकर निच्चे गिर जाती है इससे 25-30% उत्पादन में कमिया जाती है रोग थाम के लिए उनुस्यसिद्ध किटनास का ही प्रियोग करें अर्टरनेट या पत्ति दबा रोग मोसम में तदिक नमी के काण प सब्सक्राइब अर्टर के परामर्स के उनुस्वारी किस्ठ कि प्रियोग करें नबर 4 पोद अंगमारी रोग य है रोग पुद्धे कि मुसल्य जटव ठोन को छोड मूस मुख था जिसके किन पोद्बाम चाता है रोग थाम के लिए सब्सक्राइब हाँ होकोड करें अब बिम्मारी के उनुसार भी आप सप्रे करते हो या फिर आप टाटा आसाटा पर साथ परसंट इसी का चटकाओ करें अगर आप फंगस की द्वाय के लिए रोक थाम के लिए चटकाओ करते हैं तो आपको प्रोक्स क्लोराइड का ही प्रियोग करें अगर आप के खेत में फल पूलों की संक्या में वर्दी होती है वह फूलों का जड़ना बंद हो जाता है उत्पादन में भारी वर्दी उत्ती है अब बात करते हैं उत्पादन की कपास की खित्ती से उत्पादन की चुनाई लगबग नुम्बर के पहले सब तक तक हो जाती है इसकी उत्पादन की बात करेते हैं तो 50 एक्टर 20 से 25 क्यूम्टल पर एक्टर तक उत्पादन हो जाता है वही बिट्टिक पिश्मों का अलग 20 क्यूम्टल तक उत्पादन होता है इसकी चुनाई कर लिजाती है और फिर इसका बंदान कर लिया जाता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अजिए यूदियो को जादा से जादा लाइक,शेर,कमेंट,देवर इंगेट सेढ़ा इन शेया करें हैं।